हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल Cook Veg Food में स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं vegetables juice. Vegetables juice पीने के बहुत फ़ायदे होते हैं। इसको पीने से हमारा शरीर स्वस्थ रहता है और यह संक्रमित बीमारियों से भी हमें बचाता है। ये juice एक प्रकार का खून बनाने की machine है, क्योंकि इसको पीने से हमें कई फ़ायदे होते हैं, जैसे immunity सिस्टम मजबूत होता है, शरीर में खून बनता है और ये वेट लॉस में बहुत ही मददगार साबित होता है। Vegetables juice को सुबह हमें खाली पेट लेना चाहिए, जिससे इसमें जो विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं वो हमारा पेट अच्छे से एब्जॉर्ब कर सके। चलिए अब बनाते हैं अपना हेल्दी और tasty vegetables juice. यहाँ पर हमने ले लिया है एक beetroot, जिसे चुकंदर बोलते हैं। साथ में ले लिया है 4 से 5 पत्ते पालक के, एक ले ली है गाजर और एक टुकड़ा ले लिया है हमने अदरक का, और साथ में हमने ले लिया है आंवला, जिसको गुड़ों की खान भी बोला जाता है, और साथ में ले लेंगे एक टमाटर। अब करते हैं अपना vegetables juice तैयार। यहाँ पर हम ले लेंगे एक मिक्सी का जार और सबसे पहले डालेंगे हम पालक। पालक में आयरन भरपूर मात्रा में होता है। इसके बाद हम ले लेंगे टमाटर। टमाटर में विटामिन सी, विटामिन 3 और विटामिन ई होता है, जो शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है। टमाटर के juice में विटामिन के और कैल्शियम होता है, जो हड्डियों को मजबूती देता है और इससे हमारे juice में भी बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। अब ले लेंगे हम एक आंवला। आंवला एक औषधि के रूप में काम करता है। ये कई गंभीर बीमारियों से बचाने के लिए रामबाण उपाय है। इसमें iron, calcium, potassium, protein, carbohydrate, phosphorus, zinc जैसे ज़रूरी पोषक तत्व भरपूर मात्रा में होते हैं। आंवला को juice में शामिल करने से पेट संबंधी समस्याएं भी दूर होती हैं, इसलिए आंवला को ज़रूर शामिल करें और ये बिल्कुल भी कसैलापन नहीं देगा juice में। अब हम ले लेंगे एक गाजर। गाजर में विटामिन ए होता है, जो आंखों की रोशनी को बढ़ाने में मददगार है। गाजर का juice हार्ट के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। ये ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। ये गंभीर रोग को बचाने में काफ़ी मददगार साबित होता है और गाजर का juice कोलेस्ट्रॉल के स्तर को भी संतुलित बनाए रखता है, इसलिए इस juice में हम गाजर शामिल कर रहे हैं। इस तरह से हम इसका लाल भाग ही लेंगे। अब हम यहाँ पर ले लेंगे चुकंदर। इसको हमने आधा ही लिया है और इसको छील लिया है। चुकंदर के juice में potassium, zinc, calcium, iodine, magnesium, phosphorus, sulphur, vitamin B one, two और सिक्स जैसे गुण पाए जाते हैं। इसको हम खून बनाने की machine भी बोलते हैं। जब इस तरह से हम vegetables juice बनाते हैं तो ये बहुत ही हेल्दी और tasty बनता है और इसको हमें खाली पेट ही लेना चाहिए सुबह। अब इस juice में हम मिलाएंगे अदरक का एक टुकड़ा। क्या आप जानते हैं अदरक में कैंसर जैसी भयानक बीमारी से शरीर को बचाए रखने का गुण होता है, इसलिए इस juice में अदरक को ज़रूर मिलाएं, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक गिलास पानी।
क्योंकि vegetables में से सिर्फ आधा गिलास ही juice निकलेगा और हम यहाँ पर डेढ़ से दो गिलास juice बना रहे हैं। तो हमने यहाँ पर ऐड किया है एक गिलास पानी। अब इसको हम मिक्सी में चला लेंगे एक से दो राउंड, जिससे कि इसका बढ़िया से पेस्ट बन जाए और अच्छे से juice पानी में मिल जाए। और ये देखिए vegetables कितनी बढ़िया से पानी में पिस गई हैं, यानी बढ़िया से juice इसका निकल आया है। अब इस तरह से एक छन्नी लेंगे और उसमें सारे juice को हम छान लेंगे। आप चाहें तो इसको कपड़े से भी छान सकते हैं, लेकिन इस तरह से छानने पर जो juice में हल्का फाइबर आएगा, यानी महीन बारीक जो रेसे आएंगे, वो juice के साथ मिलकर juice को और पौष्टिक बनाएंगे। अब इसको इस तरह से हम स्पैचुला से दबाएंगे, जिससे कि juice बढ़िया से निकल आए हमारा। और इसको अच्छे से दबाकर निकालेंगे, जिससे कि बढ़िया से juice निकल जाए। ये देखिए इस तरह से हम juice को दबा दबा कर निकाल लेंगे। ये करीब डेढ़ गिलास juice हमारा अच्छे से निकल आया है। और जो ये वेजिटेबल पल्प बचा है, इसको हम गेहूं के आटे में गूंद कर रोटी या पराठा बना सकते हैं, या आप नहीं खाना चाहते हैं तो इसको हम पेड़ों में खाद के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं इसी तरह से। और ये देखिए हमारा immunitybooster juice बनकर रेडी है। यदि इस juice को हम अपने डाइट में शामिल कर लेंगे तो इससे वेट लॉस में भी बहुत ही फ़ायदा होगा। ये बहुत ही बढ़िया juice बनकर हमारा तैयार है। इसको और tasty बनाने के लिए यहाँ पर हम मिला देंगे इसमें एक चम्मच नींबू का रस। नींबू के रस में भी विटामिन सी होता है और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अब इसमें हम मिला देंगे चौथाई चम्मच के करीब काला नमक। इसको मिक्स कर लेंगे, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। आप चाहें तो डायरेक्ट इसको पी सकते हैं, ऐसे ही सादा juice भी बहुत tasty लगेगा। और ये देखिए हमारा khoon banane ki machine यानी कि हमारा vegetables juice बनकर तैयार है। आपको हमारी ये recipe कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.